आज हम बनाने जा रहे हैं मटन आलू चलिए बनाते हैं हम इसे कड़ाही हमारा गरम हो चुका है मैंने तेल डाल दिया है उसमें मैंने 4 से 5 तेक पत्ता डाला है और 5 से 6 कटे हुए प्याज प्याज को हमें हाई फ्लेम पे गोल्डेन ब्राउन होने तक फ्राई करना है मैंने लगभग 1 कजी मटन लिया है इसे मैंने अच्छे से धोकर रख लिया है प्याज हमारा गोल्डेन ब्राउन हो चुका है अब हम मटन पीसेज को डाल देंगे प्लेम को हाई रखके हमें मटन पीसे इसको बिल्कुल अच्छी तरख से भून लेना है ताकि मटन का पानी बिल्कुल सूख जाए अब इसमें हम एक चम्मच हल्दी पाउडर, दो छोटे चम्मच नमक डाल देंगे और इसे मिलाकर अच्छे तरीके से भून लेंगे प्लेम को हाई रखेंगे हम इधर मसालों के लिए हमें चाहिए लहसुन, खडी मिर्च लाल, अद्रक और हरी मिर्च आठ से दस, काली मिर्च जीरा, कटे हुए प्याज लगभग एक से दो, छोटी इलाइची चार, बड़ी इलाइची दो और लॉंग लगभग चार से पाउच, और एक चम्मच धन्या पाउडर डाल कर इसका हम स्मूथ पेस्ट तयार कर लेंगे, इधर हमारा मटन बिल्कुल अच्छी तरीके से भून रहा है, हमें इसे तब तक भूनते रहना है, जब तक इसका पानी बिल्कुल ड्राई ना हो जाए, ये देखे हमारा मटन बिल्कुल अच्छी तरीके से पानी इसका, यह भी अच्छी तरीके से बिल्कुल भून चुका है अब मसाले का जो स्मूथ पेस्ट मैंने तयार किया था अब हम डाल देंगे अच्छी तरीके से मिला लेंगे हम इसे ताकि सारी चीजें अच्छी तरीके से मिल जाए हमारी हाई प्लेम पे इसे हमें मसालों में भी भून लेना है ताकि इसका फ्लेवर बिल्कुल अच्छा आए और मसाले हमारे कच्चे ना रह जाए मैंने लगभग चार से पांच कटेवे आलू हाफ अफ पीसेज में डाल दिया है इसे हमें बिल्कुल अच्छी तरीके से फ्राई कर लेना है ताकि हमारे मसाले पक भी जाए और भून भी जाए भून जाने के बाद मैंने लगभग दो से धाई कब पानी डाल दिया है पानी अपने अकॉर्डिंग आप डाल सकते हैं और इसे ढख देंगे हम लगभग 25 से 30 मिनट के लिए पकने के लिए 25 से 30 मिनट के बाद हम देख लेंगे हमारा मटन आलू बनकर रेडी हुआ है या नहीं अगर हमें ग्रेवी थोड़ी सी थेक चाहिए तो हम इसे और भी पका सकते हैं खुली आज पे ताकि इसका ग्रेवी थेक हो जाए मुझे जैसी ग्रेवी चाहिए थी बिल्कुल वैसी ही है तेल भी साइड से मटन ने छोड़ दिया है मतलब हमारा मटन बिल्कुल रेडी हो चुका है अब हम इसमें धनिया की पत्ती कटी हुई डाल देंगे इसे अच्छे तरीके से हम मिला लेंगे हमारा मटन बिल्कुल अच्छे तरीके से बनकर रेडी हो चुका है हम इसको सर्विंग बोल में निकाल लेंगे हम मटन को रोटी के साथ, पराठे के साथ, चावल के साथ इंजॉई कर सकते हैं ये देखिए हमारा मटन नालू बनकर रेडी हो चुका है थैंक्यू